हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अमन और आप देख रहे हैं motorbyte. गाड़ी जो आप फ्रेम में देख रहे हैं ये है रेनो की Kiger, टॉप मॉडल है, आर एक्स जेड वेरिएंट है, मैनुअल में पेट्रोल, और ये टर्बो वेरिएंट है जो कि एक लीटर पेट्रोल इंजन के साथ आता है। और ये कार जो है ये मिड सेगमेंट एसयूवी में आती है और इसकी जो कॉम्पिटिटिव मार्केट है उस मार्केट में ऑलरेडी बहुत सी कार्स हैं, जैसे कि जो काफ़ी फेवरेबल कार्स हैं उनमें से Nexon, X U V three hundred, Sonet, Venue, Kiger और निसान की Magnite, ये सारी गाड़ियां जो है वो Compact SUV में आती हैं इसी वेरिएंट में। और आज हम Kiger का जो है Ownership Review करेंगे और हमारे साथ है क्रिश जो इस कार के ओनर हैं। क्रिश, आप सबसे पहले बताइए क्या करते हैं और ये कार आपने कब ली है?
मैंने तो तीन दिन पहले डिलीवरी ली है गाड़ी की और वैसे मैं सेल्फ एम्प्लॉयड हूँ, इंटरनेट मार्केटिंग का काम है।
अच्छा, अच्छा, जो है इससे पहले कौन सी कार चलाते थे और ये आपने क्यों ली?
एक्स यू वी थ्री हंड्रेड चलाता था, टॉप मॉडल ही था, मैनुअल था पर डब्ल्यू एट, और पर वो यूज़ थी और मैंने उसको दो साल चलाया।
अच्छा,
मेरे को एक तो मेरे को ब्रांड न्यू कार लेनी थी, अब इट वाज हाई टाइम की एक लूँ ब्रांड न्यू, एंड क्योंकि इससे पहले सारी यूज्ड ही ली थी।
ठीक है, ठीक है, अच्छा,
पर uh, उसके बाद फिर मेरे को obviously X U V three hundred से नेक्स्ट कौन सी लूँगा, तो तब आपने जैसा भी बोला कि Magnite और वो सब का टेस्ट ड्राइव लिया मैंने, जो कॉम्पिटिटिव इसमें है, बिल्ट के हिसाब से एज वेल एज लुक्स के हिसाब से, सस्पेंशन के हिसाब से मेरे को ये बेस्ट लगी, तो मैंने ये लिया।
हाँ, हम्म, हम्म, ठीक है।
और जो भी लेना था मुझे टॉप एडिशन था और बजट भी थोड़ा ऑब्वियसली उस हिसाब से टेन पॉइंट सेवन
कितने की पड़ी है ऑन रोड आपको? तो 10.7 में तो ये प्राइस आपको काफ़ी रीजनेबल मिल गया, जो आर एक्स जेड वेरिएंट है बेसिकली। ठीक है,
एग्जैक्टली अच्छा रीजनेबल मिल गया। एक तो एंड ऑफ ईयर डिस्काउंट भी थोड़ा मिलता है उसके ऊपर।
हाँ,
One I had a friend who suggested this, तो उसने काफ़ी नेगोशिएट अच्छा करने में हेल्प किया मेरे को।
अच्छा। सो अगर आप कार लेने जा रहे हैं तो आप डीलरशिप में जो है अगर नेगोशिएशन अच्छे से कर लेते हैं तो आपको ठीक ठाक प्राइस मिल जाता है, मिल जाता
मिल जाती है। और एंड ऑफ ईयर उनको करना भी होता है क्योंकि दो हज़ार बाईस का मॉडल है, तो उनको तो ये
है। हाँ, तो दिसंबर मंथ में वैसे भी कार्स में आपको डिस्काउंट रहता ही है।
डिस्काउंट रहता है।
ठीक है, तो आपने कब बुक करी थी और कितनी देर में ये गाड़ी मिल गई आपको?
मैंने ये सेवेंथ या एट्थ दिसंबर को बुक कर दी थी एंड गाड़ी परसों मेरे को डिलीवर हो गई,
अच्छा, तो 15-20 दिन के अंदर आपको गाड़ी मिल गई।
गाड़ी मिल गई। और वो वो भी तब जब उनके पास अगर स्टॉक में होता तो दो दिन में मिल जाती।
ओके, तो बेसिकली इस टाइम पे जो बाकी कार्स में है, अगर आप नेक्सॉन लेने जाएँ, एक्स यू वी थ्री हंड्रेड के लिए जाएँ,
एक्स यू वी थ्री एक और रीज़न ये भी था कि एक्स यू वी थ्री हंड्रेड या महिंद्रा की सब छः महीने वेटिंग करा रहे हैं।
छः महीने वेटिंग करा, मतलब अनयूजुअल भी है इतना। आप जब गाड़ी लेने जाते हैं तो होता है बेसिकली कि जल्दी से गाड़ी मिल जाए, ज़्यादा से ज़्यादा एक महीने की वेटिंग हो तो फिर भी जस्टिफिकेशन उसमें समझ में आती है।
हाँ, and very honestly speaking, I mean I don't know if you would like to put this, but हम भी हम एक साथ में दो दो गाड़ी नहीं अफोर्ड कर सकते, एक तो बाहर करनी है दूसरी निकालनी है, तो हम
हाँ, डेफिनेटली। नहीं नहीं, ये बिल्कुल जेन्युइन पॉइंट है और ये इसमें कोई बुराई नहीं है। हर कोई यही करता है कि पहले निकालता है, उसके जो प्राइस होता है आता है वो आप उसमें डाउन पेमेंट में डाल करके आप फिर नई गाड़ी लेते हैं।
हाँ। कंपनसेट करते हो फिर नई गाड़ी लेते हैं, बाकी चाहे लोन कर ले जो भी कर ले, बट हम दो को संभाल के पार्किंग भी वैसी होती है अपार्टमेंट।
हाँ हाँ, बिल्कुल। सब, सबसे बड़ी इशू यही है कि आज की डेट में पार्किंग ही नहीं होती दो गाड़ियों की।
हाँ, दो गाड़ियों की हर फ्लैट के साथ एक होती है।
तो ए, एक क्रिश, एक चीज़ और है कि जैसे आपने बताया कि आप X U V three hundred diesel में चला रहे थे, जाना, हालांकि वो एक यूज्ड कार आप यूज़ कर रहे थे, लेकिन डीजल के बाद एक्स यू वी थ्री हंड्रेड वो भी डीजल के बाद पेट्रोल पे आने का रीज़न?
हाँ जी, मेरे को एक्चुअली पिकअप इसका ज़्यादा फास्ट लग रहा है डीजल में।
अच्छा।
उसका ये भी रीज़न हो सकता है शायद क्योंकि डीजल ज़्यादा किलोमीटर चलने के बाद थोड़ी सी वो करती है।
हाँ अच्छा ठीक है।
बट अदरवाइज़ मेरे को परफॉर्मेंस में किसी भी हिसाब से नहीं लगे। सस्पेंशन भी इसका अच्छा लग रहा है मेरे को।
हम्म हम्म।
हालांकि it is meant for X U V rough and tough, but इसका अभी फिलहाल शायद नया है इसलिए, पर इसका सस्पेंशन में मेरे को कोई परफॉर्मेंस में मेरे को किसी भी किस्म से कुछ फीचर्स में डेफिनेटली मुझे लगा कि you know इसमें, पर वो उतना आपको अंडरकट करना ही पड़ता है, कम है कुछ चीज़ें उसमें कम थी।
hmm. हम्म। कुछ चीज़ें इसमें एक्स्ट्रा है, हाँ ठीक है।
इसमें जैसे मोबाइल का वायरलेस चार्जर वार्जर है वो सब कुछ नहीं था एक्स यू वी थ्री हंड्रेड उसमें नहीं है।
हाँ, उसमें उसमें नहीं मिलेगा आपको। हम्म।
इसमें इसमें उसमें सनग्लास वो था, सनरूफ तो था ही, सनग्लास रखने का भी एक ऊपर होता है, इसमें नहीं है वो।
सनरूफ था। हाँ। अच्छा अच्छा अच्छा, वो नहीं है, ठीक है। आपके ये ऑटो फोल्डेबल भी उसमें मिलते थे, इसमें नहीं है।
उसका हाँ इसमें नहीं, ऑटो फोल्डेबल नहीं है। बट uh, इसमें फिर एलसीडी पैनल वाला पूरा वो है, उसका बड़ा मैनुअल टाइप ही था।
उसमें पुराना सा बेसिकली उसका जो डैशबोर्ड इंटीरियर है वो थोड़ा सा जो आ, हाँ थोड़ा सा पुराने स्टाइल का लगता है, थोड़ा सा लगता है कि उसमें चेंज करने की ज़रूरत है।
हाँ मैकेनिकल टाइप है। हाँ थोड़ा सा। हालांकि कुछ चीज़ें मेरे को उसमें, एक चीज़ और थी जो मैं see I am talking from driving point of view, इसमें गियर नहीं दिखाता वो सामने, उसमें दिखाता था अभी थर्ड पे हो अभी फोर्थ पे हो किस पे चला रहे हो, कभी कभी ज़रूरत पड़ जाता है मैनुअल में अभी, और या बढ़ा लो अभी, ऐसा भी रिकमेंडेड भी होता होता था।
उसमें दिखाता था आप किस गियर पे चला रहे हैं अभी। डेफिनेटली वो ज़रूरत पड़ती है। क्रूज कंट्रोल उसमें आता था, इसमें इसमें भी क्रूज कंट्रोल आता है, ठीक है।
इसमें है
तो अब इसकी जो कंपटीशन में और कार्स थी जब आप नहीं लेने निकले तो मार्केट में और कौन कौन सी कार्स थी जो आपने ड्राइव करके देखी?
magnite देखी थी, tata punch भी देखी थी, सिट्रोन सी थ्री देखी थी जो टेक्निकली इसके लीग में नहीं है, बट क्योंकि वो कॉस्ट में काफ़ी कम थी और सिट्रोन थी तो तो सी थ्री जो कंसिडर की थी, क्योंकि मैंने सोचा अगर आठ लाख के नीचे सिट्रोन मिल जा रही है maybe it is a good car.
सिट्रोन थी, हाँ आपने कंसिडर की बेसिकली। हम्म
और मैं आपको जैसे पहले ही बताया था कि सेवेंटी परसेंट मैं अकेले ही चलाऊंगा, तो अगर पीछे थोड़ा सा स्पेस कम भी हो जाए बट हाँ चलेगा।
तो चलेगा।
ड्राइव अच्छी होनी चाहिए एंड क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए।
तो सिट्रोन क्यों नहीं पसंद आई?
प्रीमियम थी ही नहीं, एकदम ही वैगनआर टाइप लग रही थी वेरी ऑनेस्ट, अंदर अंदर बैठ के।
अच्छा,
अब बोलते इंजन अच्छा है पर साठ तक में तो इसमें भी इंजन ही अच्छी लग रही थी। अब हो सकता है वो सौ की स्पीड में अच्छी है, पर सौ की स्पीड में
तो बेसिकली कहीं आपको कहाँ कमी कहाँ लगी उसमें एंटी उसमें?
बिल्ड क्वालिटी, इंटीरियर क्वालिटी, रैटलिंगनेस बोल लो आप, थोड़ा थोड़ा हल्का फुल्का था नई गाड़ी में भी, मतलब टेस्ट ड्राइव बोल टेस्ट ड्राइव व्हीकल, हाँ टेस्ट ड्राइव व्हीकल में बोल रहा हूँ।
अच्छा नई गाड़ी में? अच्छा, टेस्ट ड्राइव व्हीकल में। अच्छा, वो वैसे भी फिर भी कितनी चली होगी टेस्ट ड्राइव व्हीकल उसमें? अगर रैटलिंग साउंड आ रही तो वो सही सही नहीं है।
हाँ और बिल्ट भी मतलब वैसा वो प्रीमियम क्वालिटी लगी नहीं रही थी आपकी गाड़ी भागे तो मतलब जैसे मारुति वारुति में थोड़ा हल्का पड़ने लग जाता है ना, उसमें भी वैसा लगने लग गया था, वैसा फील आ रहा था।
हाँ हाँ हाँ, वैसा फील आ रहा था आपको? अच्छा।
इसमें सॉलिड फील आता है, मतलब पकड़ती है।
हम्म। एक एक अपने व्यूअर्स को बता देते हैं कि kiger को भी जो है वो four star global NCAP rating मिली हुई है, तो ये भी एक अच्छा है कि सेफ्टी वाइज भी आपको पूरी जो है इसमें मिलती है कि फोर स्टार रेटिंग आपको इसमें आ जाती है।
यस दैट्स ट्रू. फिर मैंने magnite ट्राई करी। magnite में दो चीज़ के लिए प्राइमरीली मैंने नहीं लिया, लुक इसका मेरे को magnite से ज़्यादा अच्छा लगा था, सस्पेंशन भी इसका magnite से बेटर था, टेस्ट ड्राइव व्हीकल में भी बता रहा हूँ मैं।
ठीक है, ठीक है। ये ये बेसिकली जो है सब्जेक्टिव है, तो हम लोगों ने भी जैसे magnite के यूज़र भी हमारे पे आए थे तो उनको magnite पसंद आई, तो ये basically user to user depend करता है। magnite की लुक्स भी अच्छी हैं और kiger की भी अपने अपने हिसाब से अच्छी है। अभी क्रिश एक काम करते हैं, गाड़ी ड्राइव करते हैं और अंदर बात करेंगे।
ठीक है,
तो हम लोग गाड़ी के अंदर बैठ चुके हैं और Renault Kiger के अंदर का इंटीरियर हम लोग आपको पहले भी दिखा चुके हैं। अगर हम डैशबोर्ड की बात करें तो यहाँ पर आपको सारे जो बेसिक फीचर्स हैं, जो क्लाइमेट कंट्रोल है वो आपको मिल जाता है। और सबसे अच्छी बात यह है कि प्रॉपर इसमें डायल्स हैं, इसके लिए टच नहीं है जैसे कि आजकल हो रहा है। स्टार्ट स्टॉप बटन आपको सेंटर में मिल जाएगा, ये क्रूज़ कंट्रोल का बटन है, आपको यूएसबी पोर्ट मिल जाएगा। यहाँ पर आपको थोड़ा स्पेस मिलेगा सामान रखने का। और एक चीज़ अच्छी है कि इसमें वायरलेस आपको चार्जिंग मिल जाती है। मैनुअल है ये ये गाड़ी और डायल जो है इस, अगर आप ड्राइविंग मोड देखें तो इको, नॉर्मल और स्पोर्ट्स मोड आपको मिलेगा। यहाँ पर एक थोड़ा स्पेस है जो जिसमें आपको स्लाइडर भी मिलेगा और अंदर दो कप होल्डर्स हैं जो क्रिश जी का कहना है कि इन्होंने लगवाए हैं एज एन एक्सेसरी। बेसिकली इसके अंदर जो है ये कप होल्डर्स नहीं आते। और इलेक्ट्रिक पार्किंग जो है वो नहीं मिलती है आपको, वही नॉर्मल नॉब मिलता है इस तरह से जो आता है। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसमें थोड़े फीचर्स जो हैं वो आपको मिलते तो हैं लेकिन आ, उस ओल्ड स्टाइल में ही मिलेंगे आपको। जैसे कि आजकल जो है वो आपको इलेक्ट्रिक पार्किंग मिल जाती है, वो नहीं है यहाँ पे। अगर हम डोर लॉक की बात करें तो डोर लॉक भी आपको इस तरह के बटन्स मिलेंगे, ये उसकी तरह नहीं है जैसे नॉर्मल आजकल लॉक्स यहाँ पर मिल जाता है, वैसा नहीं है, वैसे मिलेंगे। प्लास्टिक भी यहाँ पे हार्ड प्लास्टिक है हर जगह पे। हालांकि जो प्लास्टिक क्वालिटी है वो भी ठीक ठीक है, बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं कह सकते, बहुत बुरी नहीं कहेंगे। एक यहाँ पे डिज़ाइन एलिमेंट अलग से दिया गया है जो है वो फिंगरप्रिंट मैग्नेट है। आप देखेंगे जैसे ही टच कर रहे हैं तो काफ़ी ज़्यादा आपको फिंगरप्रिंट्स यहाँ पे आ रहे हैं। सेंटर कंसोल, सेंटर में आपको जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है वो यहाँ पे मिलेगा, वायरलेस एप्पल कारप्ले और एंड्रॉयड ऑटो के साथ मिलेगा। स्टार्ट करते ही एक आपको जो एकदम पुश मिलता है वो ज़बरदस्त है।
हाँ।
स्पोर्ट्स मोड में है ये। तो अभी हमने जब गाड़ी स्टार्ट की तो ये बेसिकली स्पोर्ट्स मोड में था, इसीलिए एकदम से हमें पंच जो है पंचीज का नेचर मिला जो बेसिकली स्पोर्ट्स मोड में होना चाहिए। और अगर आप डायल की तरफ देखें तो यहाँ पर इसको घुमाने से ये इको मोड में जाता है और इस तरफ घुमाने से स्पोर्ट्स मोड में जाता है। अगर आपको इसको नॉर्मल मोड में लेके जाना है तो आपको सेंटर वाला बटन प्रेस करना पड़ेगा। और अभी आप अगर आप इंफोटेनमेंट सिस्टम में आपने एम आई डी में देखें तो ये नॉर्मल मोड में चल रही है इस टाइम। एक चीज़ और बहुत बढ़िया है जो magnite में मुझे मिसिंग लगी थी वो है आगे आगे का व्यू। इसमें जिस पोजीशन पे हम लोग बैठे हैं वहाँ से जो बोनट का व्यू है वो बहुत ज़बरदस्त है। आ, आपको बोनट की विजिबिलिटी अच्छी मिल रही है, जबकि magnite में थोड़ा सा जहाँ पे मुझे जब मैं अपनी कार लेने गया था तो मैंने magnite में जब मैं बैठा था तो सबसे जो मेजर रीज़न था रिजेक्ट करने का वो यही था कि आगे यार मैं तो बात ही नहीं कर पा, मतलब नॉर्मल में भी काफ़ी अच्छा पंच मिल रहा है।
तीस कैसे पहुंच जाता है मेरे को पता भी नहीं चलता कि गियर वो मतलब फ्रॉम एक्सयूवी, तो आप पूछ रहे थे ना एक्सयूवी की ड्राइविंग परफॉर्मेंस है।
हाँ, तो यहाँ यहाँ मैं रिलेट कर पा रहा हूँ कि आपको क्यों डिफरेंस इतना नहीं लगा। अच्छा इसका पंची नेचर है। नॉर्मल मोड में भी गाड़ी जो है आपको थोड़ा सा यूज टू होने में टाइम लगेगा क्योंकि एकदम से खिंच रही है, हल्का सा रेस देने पे गाड़ी जो है वो एकदम से उठ रही है। तो क्रिश एक चीज़ बताओ यार कि अब फिर उसके बाद जो है, अब इसकी सेल्स कितनी है? मंथली कितनी गाड़ी निकालता है रेनो?
ये तो मुझे एग्जैक्टली पता नहीं, पर उतनी तो नहीं निकालता है जितनी आपकी
तो क्यों आपको क्या रीज़न लगता है कि मार्केट में फिर इतना ना बिकने का क्या रीज़न है? इतना अच्छा पंची नेचर है,
अंडरस्टेटेड है और इनकी मार्केटिंग थोड़ी कमज़ोर है। और आई थिंक डस्टर के बाद जो है ना इन्होंने किसी को इतना मार्केट किया नहीं। डस्टर
डस्टर जितनी बिकी थी इनकी, क्योंकि उस उस प्राइस सेगमेंट में जो गाड़ी उन्होंने मिड सेगमेंट ऐसी भी निकाल दी थी, तो हर कोई हर किसी ने डस्टर को चूज़ किया था,
हाँ। हाँ जी। यूज़ किया था एग्जैक्टली। डस्टर इन्होंने डिसकंटिन्यू कर दी और kiger को पता नहीं इन्होंने इतना प्रमोट नहीं किया। शायद उसकी वजह से मेरा प्राइसिंग भी मुझे अच्छी मिल गई to be very honest but I feel कि अंडररेटेड है गाड़ी लुक्स के हिसाब से, परफॉर्मेंस के हिसाब से।
क्योंकि इस टाइम पे मार्केट में तो मेरे परफॉर्मेंस तो यार बहुत बढ़िया है। और वही मेरा बेसिकली,
मेरे लिए मैं तो इसी पे फिदा हो गया था जब इसको चलाया ना मैं कि आ, बहुत डिस्टिंक्ट magnite में मुझे ये परफॉर्मेंस नहीं दिखी थी जो मैं आपको बाहर बता रहा था, शायद आप रिलेट नहीं कर पा रहे थे।
हाँ जी,
और एक्सयूवी से मुझे कोई फ़र्क नहीं नज़र आया, कोई फ़र्क नहीं समझ आया एक्सयूवी थ्री हंड्रेड से।
दस लाख सत्तर हज़ार में अगर आपको ये गाड़ी इस वेरिएंट की आर एक्स जेड वेरिएंट मिल रहा है तो मेरे हिसाब से तो ये more than value for money है।
हाँ।
एक तो एक होता है कि वैल्यू फॉर मनी, एक एक है more than value for money.
एग्जैक्टली
और ट्रस्ट मी ऑन दिस कि ये सिर्फ इसलिए नहीं है कि हम लोग गाड़ी चला रहे हैं तो एक कोई ऐसा है, क्योंकि हम लोग तो बहुत सी कार चलाते हैं और इससे ज़्यादा प्राइस सेगमेंट की कार्स भी कई बार जो है खींचने में मतलब जोर लगाती हैं, टाइम लगता है उनको उठने में।
डेफिनेटली
यहाँ तो मतलब ऐसे उठ, हल्का सा एक्सीलेटर दबाओ तो ऐसे उठ रही है गाड़ी। लेकिन क्रिश एक चीज़ मुझे लग रही है, ये ना सत्तर अस्सी पे जाकर उतना स्टेयरिंग में वेट गेन नहीं कर रही है।
नहीं करती ये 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 आपकी हंड्रेड परसेंट बात है, ये मैंने भी नोटिस किया था। सत्तर अस्सी में जाके आपको आरपीएम ज़्यादा मिल रहा था या फिर स्पोर्ट्स मोड में अगर आप हो तो होगा, बट
आपका स्टेयरिंग जो है स्पोर्ट्स मोड में हैवी होगा, नॉर्मल मोड में नहीं होगा,
नहीं होगा। नॉर्मल उतना हैवी नहीं होता है, नहीं होता।
उतना हैवी नहीं होता है।
पर मैंने क्योंकि सोना रोड के ऊपर वहाँ पे चलाई थी, खाली रास्ता मिल जाता है।
हम्म।
अस्सी के ऊपर जब जाती है, दिस इज़ अ कौन मैं बताऊँगा, पर वो सारे ही magnite वैग्नाइट सब में है। अस्सी के ऊपर जब जाती है आरपीएम भी ज़्यादा चाहिए होता है, तब ये पिकअप जो है ना कम होने लग जाती है। मतलब जीरो टू सेवेंटी जिस रेट पे पिकअप हो रही है, सेवेंटी टू हंड्रेड उस नहीं मिलता है।
उतनी आपको ग्रेजुअली उतना नहीं मिलता है।
और वो मैंने magnite में भी देख लिया, वैसा ही है। तो इट्स नॉट दैट इसमें
ठीक है, तो कितने आरपीएम पे जाकर जो है वो बेसिकली होता क्या है कि उसका स्वीट पॉइंट मिल जाता है उसको, तो उस कितने आरपीएम, दो ढाई हज़ार तीन हज़ार आरपीएम के बाद फिर वो एक लीनियर हो जाती है।
हाँ। हाँ लीनियर हो जाता है एग्जैक्टली।
थ्री थाउजेंड आरपीएम, बत्तीस सौ आरपीएम के बाद अगर आप चलाएंगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा कि वो फिर इसके ऊपर अब जो है वो परफॉर्मेंस उतनी आपको नहीं मिल पा रही।
हाँ। नहीं मिल रही।
बट स्टिल ठीक है, स्पोर्ट्स मोड में डालते हैं, बिकॉज मेरा मेजर कंसर्न ये है कि हम लोगों ने जो सत्तर अस्सी की स्पीड यहाँ पे क्रॉस की तो स्टेयरिंग में मुझे उतना वेट नहीं मिला जितना मुझे नेक्सॉन में मिलता है। नेक्सॉन में जनरली चालीस पचास में आते आते ना आपको फील होना शुरू हो जाता है कि वेट अच्छा खासा स्टेयरिंग ने पकड़ लिया है और अब गाड़ी जो है पूरे कंट्रोल में है।
अच्छा।
अब इसको हमने स्पोर्ट्स मोड में डाल दिया, उसको स्पीड इंक्रीज़ करते हैं। वेट गेन किया है इसने एट्टी अबव में, अभी हम लोग एटी, एटी के आसपास हैं, एटी पे है पूरा। एक हल्का सा आपको फील होगा कि वेट गेन हुआ है, बट उतना नहीं है जितना जनरली स्पीड पे होना चाहिए।
हाँ।
गियर शिफ्टिंग कैसी लगी आपको क्रिश इसकी?
मेरे को गियर शिफ्टिंग अच्छी लगी and to be very honest फर्स्ट डे जब निकाली थी थोड़ी हार्ड लग रही थी, मैंने शोरूम में बोला तो उन्होंने बोला आप आठ सौ हज़ार किलोमीटर चलने तो स्मूथ हो जाएगी, पर आधी सुबह से मेरे को स्मूथ लगने लगी है।
स्मूथ है, काफ़ी स्मूथ है। बट एक चीज़ जो आउटस्टैंडिंग है इसमें वो है इसकी इनिशियल पिकअप, जो मतलब आप गाड़ी उठाते हैं ना, अभी हम लोग तीन लोग बैठे हुए हैं इस कार में और हम सबका वेट भी ठीक ठाक ही है, मतलब जो गाड़ी उठती है ना, ये देखिए, मतलब पचास तो आपका विद इन सेकेंड पहुंच जाती है, विद इन टू सेकेंड ही।
हम्म।
यहाँ पर अगर आप देखें तो आपको एम आई डी में हॉर्स पावर और न्यूटन मीटर का बार्स भी दिखाता रहता है। तो स्पोर्ट्स मोड में बेसिकली वो ये भी दिखाता है कि कितनी पावर कितनी जनरेट कर रहा है, हार्स पावर कितनी दिखा रहा है और न्यूटन मीटर कितना आ रहा है, कितना जो है इंजन प्रोड्यूस कर रहा है। तो वो भी आपको एक ठीक ठाक आइडिया दे देता है कि अपनी कितनी कैपेसिटी पे वो जा रहा है।
और नॉर्मल में माइलेज दिखाते हैं,
तेरह पॉइंट दो की माइलेज दिखा रहा है।
ऑल्दो ऑन पेपर तो सत्रह बताते हैं।
नहीं, ये हाईवे पे आपको पंद्रह क्रॉस कर जाएगा। अभी आप एसी भी चला रहे हैं ना, हमने एसी भी इस टाइम चला रखा है, आ, तो मेरे ख्याल से ये ठीक है।
हाँ हाँ,
तेरह चौदह की एवरेज आपको सिटी में ला रहा है और सोलह सत्रह अगर आप हाईवे पे और अच्छे से तमीज़ से सत्तर साठ सत्तर अस्सी पे अपने क्रूज़ करेंगे तो मेरे ख्याल से ये आपको अठारह के ऊपर ले जाएगा आराम से। इस प्राइस रेंज में आपको सारे फीचर्स मिल रहे हैं ए टू जेड। मतलब बहुत कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कॉस्ट कटिंग की गई है, जहाँ पे थोड़ी बहुत जगहों पे आपको ओ आर वी एम जो है ऑटो फोल्डेबल नहीं मिलते हैं और बाकी सारी चीज़ें इसमें पूरी है। और कोई क्रिश इसमें चीज़ जो आपको लगा हो कि मिसिंग है या कोई ऐसा फीचर?
सनग्लास के लिए वो नहीं है ऊपर।
हाँ, ये सन ग्लास रखने की कोई जगह नहीं है।
फिर जैसे आपने शुरू में पॉइंट किया कि लाइट्स और अच्छे हो सकते थे।
लाइट आप देखें तो यहाँ पे आपको नॉर्मल येलो लाइट मिल जाएगी, लेकिन अच्छी चीज़ ये है कि दो, दोनों दो लाइट्स दे रखी हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ आगे दे के छोड़ दिया, सेंटर में भी। और ये बहुत ज़्यादा अगर आप कराना चाहें तो आप बाहर से भी अपना बल्ब चेंज कर सकते हैं, जो एलईडी लगवा सकते हैं, तो वो लाइट ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी, कोई बड़ा नहीं है।
हाँ एग्जैक्टली।
अच्छा, इसकी अगर हम थ्रो की बात करें क्रिश, तो इसका जो हेडलैम्प्स का थ्रो है वो कैसा है?
हाँ काफ़ी हाईवे में तो काफ़ी दूर है। आप
मतलब अभी आपने रात में कभी ट्रैवल किया है?
मैंने दिया ही रात में था।
अच्छा, किया ही रात में, तो थ्रो अच्छा मिला आपको इसमें?
हाँ हाँ जी।
आपको अंदर कोई बहुत ज़्यादा आवाज़ नहीं आ रही है?
हाँ नहीं आती, रैटलिंग साउंड नहीं है।
रेडलिंग साउंड तो अभी खैर sir it's too early to say. हाँ
हाँ वो भी बात सही है, पर मैंने मतलब अब टेस्ट ड्राइव में भी देखा था, वो तो पंद्रह सोलह हज़ार किलोमीटर चली हुई थी, नहीं थी।
चली हुई थी, कोई रेडलिंग साउंड नहीं थी। बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, फोर स्टार रेटिंग मिली हुई है नो डाउट। जो क्रॉल मोड है, क्रीप मोड बेसिकली जिसको हम कहें कि सिटी ट्रैफिक में एकदम जैसे चिपक के जब गाड़ियाँ चल रही होती हैं वहाँ कितनी कंफर्टेबल रहती है, इतना पंची इंजन है इसका क्रिश, वहाँ दिक्कत तो नहीं करता है
हाँ हाँ मेरे को थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ा खुद को, टू बी वेरी ऑनेस्ट।
आपको?
कई बार तो आज अभी दो ही दिन हुए हैं अभी तो मैं पूरा ऑल द वे सेक्टर 65 गुड़गांव से आ रहा हूँ, तो काफ़ी बीच में नेक टू नेक भी चलता है।
हम्म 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 तो वही वही बेसिकली अब जनरली हम लोग क्या पूछते हैं कि सिटी में सही चलती है, हाईवे पे जाते हैं तो पावर अंडर पावर तो नहीं लगती है, बट वो, वो तो यहाँ पे सवाल ही नहीं है ना, यहाँ तो उल्टा पूछना पड़ रहा है आपसे कि जब आप क्रीप मोड में चलते हैं तो ट्रैफिक में चलाने में दिक्कत तो नहीं होती, क्योंकि गाड़ी को
हाँ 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 बहुत हल्का एक्सीलेटर पे डालता हूँ, वो डीप वाला डालता ही नहीं हाँ एडजस्ट होने में एग्जैक्टली।
वो आपको थोड़ा टाइम लगेगा एडजस्ट होने में मेरे हिसाब से।
अच्छा क्लच भी काफ़ी सॉफ्ट है इसका, बहुत सॉफ्ट है क्लच इसका।
सॉफ्ट है। तो इसीलिए मेरे को ओवरऑल जब आपने सबसे पहले बोला था ना एक्स यू वी थ्री हंड्रेड से, तो मेरे को एक्चुअली में लगा था कि I am upgrading और at least at the same par जब ड्राइव करके।
हम्म। अब हम जो है वो रिलेट कर पा रहे हैं कि एक्स यू वी थ्री हंड्रेड जहाँ हम डीजल को हम मानते हैं कि वो परफॉर्मेंस बूस्टर है एक तरह से, वो जो डीजल चला लेता है ना X U V three hundred जनरली उसको फिर गाड़ी कोई और Compact SUV में पसंद नहीं आती।
हाँ।
तो आपको kiger कैसी लगी? बट अब हम ड्राइव करके उसको रिलेट कर पा रहे हैं। मैं मतलब ड्राइव करके रिलेट कर पा रहा हूँ कि आपका कोई जो है बहुत ज़्यादा डिग्रेड नहीं है। डिग्रेड तो किसी भी हाल में है ही नहीं ज़रा भी। और फन टू ड्राइव व्हीकल है। अगर आप भी जो है Compact एस देख रहे हैं तो डेफिनेटली आपको एक बार इसकी टेस्ट ड्राइव ज़रूर लेनी चाहिए, क्योंकि सिर्फ एक माइंड में अगर रहता है कि kiger रेनो के kiger रेनो की एक्चुअली बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट है नहीं मार्केट में, तो थोड़ा सर्विस वगैरह का किस तरह का रहता है,
हाँ। मेरे तो घर के पास सर्विस सेंटर एकदम दो किलोमीटर में है। उसके ऊपर अब अगर इंश्योरेंस अच्छा है तो मतलब मैंने आई सी आई सी आई ये लोग भी आई सी आई सी और रिलायंस ही देते हैं।
सेल्स एक्सपीरियंस कैसा रहा आपका रेनो के साथ?
सेल्स एक्सपीरियंस अच्छा था मेरा, दे वर क्वाइट वो कि मैंने देखो तीनों गाड़ी चलाई, मैंने एस्पिरेटेड भी चलाई, टर्बो भी चलाई, सी वी टी भी चलाई जो ऑटोमेटिक है।
अच्छा अच्छा, हाँ जी, अच्छा टेस्ट ड्राइव व्हीकल तीनों अवेलेबल थे?
तीन तीनों एक एम जी रोड वाले शोरूम से अवेलेबल था, बट किसी ना कहीं अवेलेबल हो गई थी ये।
अच्छा ठीक है, बट वो एटलीस्ट आपको अवेलेबल हो गए तीनों, ठीक है।
सिट्रोन का एक्सपीरियंस भी अच्छा नहीं था in that respect of sales. मैंने कार की बुकिंग टेस्ट ड्राइव की कराई थी, सेम डे मैंने magnite करी थी, सेम डे मैंने Renault Kiger की फर्स्ट टाइम कराई थी।
अच्छा, हम्म हम्म
Renault Kiger की नॉन सॉरी एस्पिरेटेड इंजन वो लेके आ गया था मेरे पास दोपहर को, शाम को magnite वाला आ गया था बात करके।
हम्म हम्म।
सिट्रोन ने तो बात ही मेरे से चार दिन बात किया।
कुल मिला के जो ड्राइविंग एक्सपीरियंस में सबसे बढ़िया जो मेरा वो रहा इसमें फीडबैक, वो है इसका इंजन, पुशी इंजन, जो हल्का सा एक्सेलरेटर देने पे जो गाड़ी उठी है, मेरे मतलब ऑनेस्टली स्पीकिंग क्रिश, मैंने इतना एक्सपेक्ट नहीं किया था ऑनेस्टली, क्योंकि मैंने kiger फर्स्ट टाइम ड्राइव किया है, magnite मैंने ड्राइव किया था उसका भी ठीक है, बट ये मेरे ख्याल से एक एज है, ये एक एज है इसमें थोड़ा सा ज़्यादा।
ठीक है, उम्मीद नहीं थी। अच्छा, इसीलिए मैंने बोला magnite से मेरे को अच्छा लगा था। Even though they say Renault Nissan same है, बट वो फ़र्क मेरे को आया।
हाँ सेम असेंबली में बनती है, असेंबली लाइन सेम है, बट कहीं ना कहीं ट्यूनिंग में फ़र्क रहता है।
हाँ
जो जो कंपनी अब दोनों कंपनी जो अपनी अपनी ट्यूनिंग डिफरेंट रखती हैं, यहाँ पर ये चीज़ है। ठीक है, इसका एक बार बूट स्पेस देख लेते हैं। इसका बूट स्पेस काफ़ी जो है इसका स्पेशियस माना जाता है। सो बूट स्पेस इसका काफ़ी ज़्यादा माना जाता है, मेरे ख्याल से 400 लीटर के आसपास है इसका बूट स्पेस ना,
हाँ हाँ जी। ग्राउंड क्लियरेंस भी एस यू वी एक्स यू वी से ज़्यादा है,
एक्सयूवी से ज़्यादा। उसकी 185 है शायद, 200 205 तो ऑलमोस्ट नेक्सॉन के बराबर है इसकी।
इसकी two hundred two hundred and five है।
डीप का थोड़ा सा एक डिसएडवांटेज भी बता सकता हूँ कि अगर आप बड़ा बैग रखते हैं ना तो रखने निकालने रखने में थोड़ी दिक्कत आएगी, क्योंकि अगर फ्लैट रहता है ना तो उस केस में क्या है कि आपका ईजिली निकल आता है, इजीली अगर आप, और दूसरी चीज़ एडवांटेज में देखें तो स्पेशियस उतनी ज़्यादा।
हाँ स्पेशियस ज़्यादा होती है। ये थोड़ा लॉन्ग ड्राइव में दोस्तों के साथ दे जा सकता है।
तो यहाँ पर आपको टर्बो की बैजिंग मिल जाएगी क्योंकि ये टर्बो वेरिएंट है जो इसमें नेचुरली एस्पिरेटेड भी आता है। लेकिन मेरे ख्याल से अगर आप एंथुसियास्ट हैं, आपको परफॉर्मेंस अच्छी चाहिए तो go for turbo turbo और इस price range में मेरे हिसाब से बहुत अच्छा आपका ये चॉइस हो सकती है।
Yes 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 एंड आपने जैसे देखा कि स्पोर्ट एंड नॉर्मल में भी ड्राइविंग की डिफरेंस है, जो कि मैंने टू बी वेरी ऑनेस्ट मतलब इस रेंज के में कुछ कुछ में ऐसे दे देते हैं, कुछ फ़र्क मेरे को ड्राइव में एक्चुअली गिमिक ही होता है, इसमें एक्चुअली में फ़र्क पता चला जब मैंने टेस्ट ड्राइव करता
गिमिक ही होता है वो बेसिकली। हम्म। फ़र्क। इसका नॉर्मल में ही अच्छा खासा था, अगर आप स्पोर्ट्स डालेंगे तो फिर आपको थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा गाड़ी।
हाँ वो आप हाईवे में ही चलाइए तो बेटर है।
हाईवे पे चलाइएगा, तो सिटी में नहीं चला सकते।
वो मैंने भी सोना रोड के उस पर हाईवे पे चलाया था।
मेरे ख्याल से अगर आपको क्रिश इसमें वेरिएंट, इसमें अगर इसमें माइलेज और अच्छी चाहिए तो आप इसको इको में भी चला सकते हैं। इको में भी ये बिल्कुल डेड नहीं होगी।
एक पे चल हाँ।
हालांकि हम लोग इको में हमने ड्राइव नहीं किया, बट मुझे नहीं लगता कि इसका इंजन बिल्कुल इको में डेड हो जाएगा और कि आपको लगेगा कि यार इसको वापस नॉर्मल में कर दे, और इसमें माइलेज भी अच्छी मिलेगी।
हाँ नहीं होगा। माइलेज अच्छी मिलेगी हाँ। पर्सनली बस माइलेज मेरे को इतना मैटर नहीं करता था, तो मतलब मेरे को दस के ऊपर मिल जाए काफ़ी, क्योंकि रेगुलर ड्राइविंग मेरी पाँच किलोमीटर के रेडियस पे है।
हम्म। हम्म।
सिंस I said कि सेल्फ एम्प्लॉयड हूँ तो
एक चीज़ और यहाँ पर मैं हाईलाइट करना चाहूँगा, ये अगर आप दरवाज़ा काफ़ी अच्छा हैवी है, सेंटर में देखें तो हम्प नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल फ्लैट है, तो ये एक अच्छी चीज़ है। मतलब तीसरा बंदा जो बैठेगा तो उसको अनकंफर्टेबल नहीं रहेगा।
हाँ। नहीं।
आपको पीछे भी जो है एसी वेंट्स मिल जाते हैं और चार्जिंग ऑप्शन भी आ जाती है।
हाँ जी।
तो ऑलमोस्ट सारी चीज़ें वो सब हैं जो आपको चाहिए होती हैं। इलेक्ट्रिक सीट नहीं मिलती है, पार्किंग आपको जो है रिवर्स कैमरा है, आपको इलेक्ट्रिक एडजस्टेबल हीट सीट्स नहीं आती है एक तो, और आपकी इलेक्ट्रिक पार्किंग जो है वो नहीं आता है।
रिवर्स कैमरा है। हाँ। हाँ।
क्रिश, इसको अगर हम कंक्लूड करें तो अपनी गाड़ी को क्या रेटिंग दोगे आउट ऑफ टेन? तो हम ये चाहेंगे कि जब आप आठ दस हज़ार पंद्रह हज़ार किलोमीटर चलाने तो एक बार फिर से चैनल पे आए।
हाँ करें, पर मेरे मैंने फॉर the price तो सारे इस रेंज में मैंने टेस्ट ड्राइव करी थी, उसमें मेरे को eight point five out of ten लगा था।
Eight point five
And that is me saying after driving X U V three hundred diesel top मॉडल डब्ल्यू एट, जिसमें फीचर्स भी हैं, आप तो खैर काफ़ी ट्रिम डाउन कर रहे हैं आप, जैसे आपने बोला, तो उसके हिसाब से भी मेरे को एट पॉइंट फाइव लगा था।
हाँ। हम्म। हाँ, ट्रिम डाउन कर रहे हैं। तो डेढ़ नंबर क्यों काटा फिर?
ये जो थोड़े बहुत चीज़ें नहीं है जैसे मेरे लिए वो सनग्लास वो बड़ा अच्छा होता है, वो इंपॉर्टेंट चीज़ है, मेरी आदत होती है, इसीलिए सबसे पहले नज़र गई कि यार ये तो
थोड़े बहुत चीज़ें मिसिंग है। अब प्राइस देखो ना आप क्रिश। अच्छा, वो एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है। हाँ, वो ये तो है ही नहीं, और वो ऐसी चीज़ है जो आप नहीं लगवा सकते, चाहे बहुत छोटी सी चीज़ है पर वो आप नहीं लगवा सकते।
नहीं लगवा सकते, तो हाँ नहीं लगवा सकते।
अगर एलॉयज़ की बात करें तो डायमंड कट आपको एलॉयज़ मिलेंगे। टायर प्रोफाइल की बात करें तो एक सौ पचानवे साठ आठ सोलह। तो यहाँ पे क्रिश ने जो है एट पॉइंट फाइव नंबर दिए हैं आउट ऑफ टेन अपनी कार को। बेसिकली अगर आप ओवरऑल लुक देख रहे हैं, जो अभी आप स्क्रीन पे चारों तरफ से इसको देखें तो डिज़ाइन एलिमेंट इसका जो डिज़ाइन वाइज है वो तो एकदम ए वन है, चलने में गाड़ी ज़बरदस्त है।
ये वन है, ज़बरदस्त है, एक दो मिसिंग है, जैसे आपने अंदर भी बोला प्लास्टिक का थोड़ा सा और ऐसा हो सकता, बट then फिर ये भी सोचता हूँ कि फिर कॉस्ट फिर और भी बढ़ जाएगी।
फीचर्स जो है वो एक दो मिसिंग है सिर्फ, उसके अलावा प्लास्टिक और अच्छा हो सकता था। ठीक है, और फिर हाई चली जाती, फिर वही अगर कॉस्टिंग आपकी बारह तेरह पहुंच जाती तो फिर उस उस रेंज में आपके पास ऑप्शंस भी और खुल जाती।
हाँ जी हाँ, और खुल जाती है, फिर दूसरे हम कंपेयर कर रहे होते हैं।
हाँ हाँ, तो अगर इस रेंज में आप दस साढ़े दस की रेंज में ग्यारह की रेंज में देख रहे हैं तो मेरे ख्याल से ये एक बहुत अच्छा ऑप्शन है जो आपको कंसिडर करना चाहिए। और अगर आप भी Compact SUV लेने की सोच रहे हैं तो kiger एक एटलीस्ट एक बार जाके टेस्ट ड्राइव लीजिए, फील कीजिए उसके इंजन को, टर्बो वाले को।
टेस्ट ड्राइव ज़रूर करिए।
नेचुरली एस्पिरेटेड भी अच्छा है, लेकिन इंजन परफॉर्मेंस से इतना फ़र्क नहीं पड़ता आपको तो आप नेचुरली एस्पिरेटेड के लिए भी जा सकते हैं राइट सो ये वीडियो यहाँ पर हम कंक्लूड करते हैं और उम्मीद है ये वीडियो पसंद आया होगा।
हाँ।
अगर पसंद आया तो लाइक शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। वीडियो देख लेते हो यार, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि इस तरह के जो लेटेस्ट कॉन्टेंट, लेटेस्ट वीडियोज़ और डीप लेवल की नॉलेज के साथ हम लाते हैं ताकि अगर आप भी कोई कार लेने की प्लान कर रहे हो तो आप उसमें आपकी हेल्प हो सके, आपको एक गाइडेंस मिल सके कोई कार को फाइनलाइज करने में। सो uh, मिलते हैं किसी और वीडियो में। अगर आप भी अपनी कार का Ownership Review हमारे चैनल पे करना चाहते हैं तो नीचे दिए ईमेल आईडी पे हमें कॉन्टैक्ट कीजिए। मिलते हैं और वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड।